Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं लाली वर्मा आप सभी विद्यार्थियों का मैग्नेट ब्रेन्स पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। स्वागत करने के साथ साथ ये आशा भी करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नचित होकर अपने सभी कार्य कर रहे होंगे और साथ ही साथ लाली मैडम का हिंदी वीडियो देखने बैठ गए होंगे, है ना? बहुत बढ़िया। और अभी एक और बात बताऊं, आप लोग बहुत अच्छे से आ, नाम शायद रश्मि है ना, भूल रही हूं मैं नाम, आप लोग कमेंट्स भी करते हैं। अब इस नेक्स्ट क्लास में मैं और अच्छे से आपके नाम याद करके आऊंगी, फिर नाम से बुलाऊंगी। अभी नाम भूल गई हूँ, इसके लिए सॉरी। ओके, बहुत अच्छा लगता है जब आप कमेंट्स करते हैं और आपकी जो भी राय है या जो भी सजेशंस हैं या जो भी आपको डाउट्स लगते हैं आपके इन वीडियोस में, तो बिल्कुल आप निसंकोच कमेंट कीजिएगा। मैं जब भी आपके कमेंट देखूंगी उत्तर जरूर करूंगी। एक बार अपने लिए जोरदार तालियां बजा लीजिए, क्योंकि आप हैं होनहार और कर्मठ विद्यार्थी। इसी तरह से अपनी शिक्षा के प्रति अपना रुझान देते रहिए, अपने आप में शिक्षा के दीपक को प्रज्वलित करते रहिए, क्योंकि शिक्षा ही एकमात्र वह साधन है जिस पर हम चलकर आगे अपने पैरों पर खड़े होकर नाम कमा सकते हैं और सफलता प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही साथ समाज में सम्मान भी प्राप्त कर सकते हैं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, हमने अपनी पाठ्य पुस्तक गोधूलि भाग 1 के काव्यखंड स्टार्ट कर दिया है और 3 चैप्टर्स कंप्लीट भी कर चुके हैं। इस वीडियो में हम करने वाले हैं हमारी ही पाठ्य पुस्तक काव्यखंड का पार्ट 4। नाम पता है क्या है? पलक पाँवड़े। लिखा है कवि हरिऔध जी ने। कवि हरिऔध जी जाने माने हिंदी के साहित्यकार, रचनाकार, कवि, जिन्होंने अपनी रचनाओं के माध्यम से हिंदी साहित्य में एक अनूठी पहचान बनाई, एक अमिट पहचान बनाई। इसी कविता को हम पढ़ेंगे। कविता को पढ़ने से पहले हम कवि परिचय को जानते हैं और जानते हैं कवि हरिऔध जी के बारे में। आइए मेरे साथ ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा, ताकि जो भी आप सुने वो समझ में आए और समझने के साथ साथ जब आप अपनी परीक्षाएं देंगे तो उसमें बहुत अच्छे से कोरिलेट करके अपने शब्दों में आप व्यक्त कर सकें। ठीक है, अयोध्या सिंह उपाध्याय जी कवि का नाम है। ठीक है, अयोध्या सिंह उपाध्याय जी का जन्म हुआ था 15 अप्रैल सन 1865 में निजामाबाद आजमगढ़ में। पिता का नाम भोला सिंह उपाध्याय था, माता का नाम रुक्मिणी देवी। इनके पूर्वज शुक्ल यजुर्वेदी ब्राह्मण थे जो कालांतर में सिख हो गए। 17 वर्ष की अवस्था में उनका विवाह हो गया। स्वाध्याय से इन्होंने हिंदी, अंग्रेजी, फारसी, संस्कृत आदि भाषाओं का अच्छा ज्ञान प्राप्त किया। सोचिए, हमारे हिंदी के बड़े बड़े साहित्यकार जिन्होंने स्वाध्याय, स्वाध्याय समझते हैं आप? स्वाध्याय का अर्थ होता है सेल्फ स्टडी। सेल्फ स्टडी के माध्यम से इन्होंने अंग्रेजी, फारसी, संस्कृत आदि भाषाओं का अच्छा ज्ञान प्राप्त किया। कहते हैं ना, जब मन में चाह हो तो कुछ भी असंभव नहीं, जहां चाह वहां राह, ये दिखाई देता है।
पांच वर्ष की अवस्था में फारसी के माध्यम से इनकी शिक्षा प्रारंभ हुई और मिडिल परीक्षा पास करके ये क्वींस कॉलेज बनारस में अंग्रेजी पढ़ने गए, पर अस्वस्थता के कारण अध्ययन छोड़ना पड़ा। अब बात आती है हमारे शरीर की, हमारे स्वास्थ्य की, जो कि मैं भी हमेशा आपसे कहती हूँ कि हमारा जो स्वास्थ्य है वही हमारी प्राथमिकता है। जब हम स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखेंगे तभी हम अपने कार्यों में पूरी तरह से आ, मतलब अपना समर्पण दे पाएंगे या हंड्रेड परसेंट दे पाएंगे। जब हमारा स्वास्थ्य एकदम काम नहीं करेगा तो हम मन अकेला क्या करेगा बेचारा। मन के लिए तन की आवश्यकता है ना। वो सही है कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, लेकिन मन चंगा तो कठौती में गंगा। हाँ हाँ, ये भी मैं ही कहती हूँ, लेकिन शरीर, हमारी काया या हमारी बॉडी जब सही नहीं होगी तो बेचारा मन अकेला उठकर क्या कर सकता है, बोलो। इसलिए हमें अपने शरीर का, अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान देना है। First priority is our health, ठीक है। अब उनमें क्या हुआ, उन्हों, उनको शिक्षा छोड़नी पड़ी, सिर्फ किस कारण से, अपनी स्वास्थ्य के कारण, ठीक। अब बनारस में अंग्रेजी पढ़ने गए और अस्वस्थता के कारण आना पड़ा उनको वहां से छोड़कर। स्वाध्याय से ही इन्होंने हिंदी, संस्कृत, फारसी और अंग्रेजी में अच्छा ज्ञान प्राप्त किया। निजामाबाद के मेडिकल स्कूल के अध्यापक, कानूनगो और काशी विश्वविद्यालय में अवैतनिक शिक्षक के पदों पर इन्होंने कार्य किया। हरिऔध जी के अध्यापक जीवन ध्येय अध्यापक ही रहा। महान साहित्यकार का निधन सन उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ। जन्म याद है आपको? जन्म हुआ था सन अठारह सौ पैंसठ में, पंद्रह अप्रैल अठारह सौ पैंसठ, और मृत्यु सन उन्नीस सौ सैंतालीस। आइए अब हम पढ़ते हैं पलक पावड़े। पलक मीन्स क्या होता है? पलक क्या कहते हैं ना, पलकें बिछा दी उन्होंने तो हमारे स्वागत में, भाई इतना आदर सत्कार किया कि पलकें बिछा दी। पावड़े मीन्स क्या होता है? राजस्थानी भाषा में आ, या मेवाड़ी मारवाड़ी भाषा में पावड़े का अर्थ होता है अतिथि। अतिथि देवो भव, आपने भी सुना होगा। तो पलकों को बिछा देना अर्थात ऐसा नहीं कि अपनी आंखों की पलकें निकालकर उनके चरणों में रख देना, बल्कि दिल से, हृदय से स्वागत करना। यहां पर कवि ने इस कविता के माध्यम से जो सूर्योदय होता है प्रातःकाल, भोर, सुबह, उसका वर्णन किया है कि कितना सुंदर लगता है जब प्रातःकाल की लालिमा चारों तरफ फैल जाती है। हाँ देखिए, सूर्योदय होता है, आप सबने देखा होगा, ठीक है। अपन कोशिश करते हैं थोड़ा सा कुछ ड्राइंग करने की। सपोज ये है अपने पर्वत पहाड़, और अब यहां से निकलने वाले हैं सूर्य। सूर्योदय हो रहा है, बहुत सुंदर तरीके से। अब प्रातः काल जब सूर्योदय होता है तो उसकी लालिमा चारों तरफ छा जाती है। उषा, उषा भी सुना होगा आपने। तो ये जो वर्णन किया है कवि ने, इसमें सुबह का प्रातः काल का वर्णन करते हुए कवि हमें ऊर्जावान रखने का प्रयास कर रहे हैं इस कविता के माध्यम से। और भी बहुत सारी बातों को और बहुत ही अच्छे अपने अनुभवों के माध्यम से इस कविता में हम सबके साथ उन्होंने साझा किया है। तो मेरा आप सभी से निवेदन है भाई, हाँ, कि जो भी कविताएं हैं उनको ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि देखो जो कहानी रहती हैं या निबंध रहते हैं या गद्य से रिलेटेड जो भी हमने पाठ पढ़े उनको समझना फिर भी थोड़ा आसान रहता है, लेकिन कविताओं पर यदि हमने ध्यान नहीं दिया तो हमें कठिनाई हो सकती है। आइए पढ़ते हैं। आज क्यों भोर है बहुत भाता, आज क्यों भोर है बहुत भाता, क्यों खिली आसमान की लाली। अब मुझे लाली पढ़कर आ रही है हंसी, क्यों? क्योंकि लाली वर्मा मैडम है इसलिए। अब देखो, आज क्यों भोर है बहुत भाता, क्यों खिली आसमां की लाली, किस लिए निकल रहा सूरज, साथ रोली भरी लिए थाली। इस तरह क्यों चहक उठी चिड़िया, सुन जिसे है बड़ी उमंग होती, ओस आकर तमाम पत्तों पर क्यों गई है बखेर यूं मोती मोती। आज क्यों भोर है बहुत भाता, क्यों खिली आसमान की लाली। कवि कहना चाहते कि आज क्यों सूर्योदय की जो आकाश में चारों तरफ जो लालिमा छाई हुई है, देखा है ना आपने, सूर्योदय से पहले आकाश लाल लाल हो जाता है, उसको लालिमा कहते हैं। तो कवि ने यहाँ कहा है कि आज इतनी सुंदर सुबह क्यों लग रही है, आखिर क्या हुआ, आज चारों तरफ जो लालिमा छाई हुई है, क्यों खिली आसमान की लाली, आज चारों तरफ सुंदरता ही सुंदरता बिखरी नजर आ रही है। किस लिए है निकल रहा सूरज, क्यों, क्या हुआ आज इतने अच्छे से क्यों आखिर सूरज निकल रहा है, साथ रोली भरी लिए थाली। अब देखो रोली, रोली क्या होता है, चंदन रोली से तिलक करते हैं, रोली भी लाल कलर की होती है, इसलिए साथ रोली भरी लिए थाली। इस तरह क्यों चहक उठी चिड़िया, सुन जिसे बड़ी उमंग होती। अब सुबह जैसे ही होती है तो चिड़िया चहकने लगती हैं। आ, एक वो कविता याद आ रही है जो हमने पढ़ी थी बचपन में, भोर हुआ सूरज उगाया। हम्म, याद आई, देखो, भोर हुआ सूरज उगाया, जल में पड़ी सुनहरी छाया, ऐसा सुंदर समय न खो मेरे प्यारे अब मत सो। बहुत प्यारी कविता थी। इस तरह क्यों चहक उठी चिड़िया, सुन जिसे है बड़ी उमंग होती। चिड़ियाओं का चहचहाना सुनकर मन प्रफुल्लित हो जाता है, बहुत अच्छा लगता है।
ओस आकर तमाम पत्तों पर क्यों गई बखेर यूँ मोती। अब ओस की बूंदें जो पत्तों पर मोतियों की तरह दिखाई देती हैं, हैव यू सीन एवर? कभी देखा है आपने कि सुबह सूर्योदय के समय, सूर्योदय से पहले जो आसमान में लाली छाई रहती है, आकाश में लालिमा छाई रहती है, चिड़ियां चहचहाती हैं, पत्तों पर ओस की बूंदें ऐसी लगती हैं जैसे बस हाँ मोती चमक रहा हो। पृथ्वी का सुन चारों तरफ का जो नजारा रहता है वो बहुत ही सुंदर रहता है। पढ़ते हैं। कवि हरिऔध, अयोध्या सिंह उपाध्याय जी को हरिऔध की उपाधि मिली थी। उनको जैसे आपको कभी पूछा जाए ना कि अयोध्या सिंह उपाध्याय और हरिऔध भी आ जाए तो किसका नाम था? हरिऔध जी का। या हरिऔध जी का पूरा नाम क्या था? अयोध्या सिंह उपाध्याय, याद रखना। कवि हरिऔध जी सूर्योदयकालीन प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन करते हुए कहते हैं कि आज सुबह इतनी सुहावनी क्यों लग रही है, आकाश का रंग लाल क्यों है, सूरज लाल रंग के चंदन से सुसज्जित थाल के समान क्यों उदित हो रहा है कि सूर्योदय के इस वेला में चिड़ियों के चहचहाने से अद्भुत आनंद छा गया है। ओस के कण वृक्ष के सारे पत्तों पर मोती के समान प्रतीत हो रहे हैं। कवि जानना चाहते हैं कि ये सारे परिवर्तन किस कारण हो गए हैं, आखिर ऐसा क्या अद्भुत घटित हो रहा है प्रकृति में। अब जब हम व्याख्या लिखते हैं तो हमें लिखना होता है कि ये पंक्तियां किस कवि ने लिखी हैं, किस कविता की हैं, ठीक है। प्रस्तुत पंक्तियां अयोध्या सिंह उपाध्याय द्वारा लिखित कविता पलक पावड़े से ली गई हैं। इसमें कवि ने प्रातःकालीन प्राकृतिक सुषमा का बड़ा सुषमा भी भोर सुबह सुनहरा, ठीक है, हृदयहारी वर्णन किया है। कवि ने इस प्राकृतिक दृश्यों के माध्यम से यह स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि जिस प्रकार सूर्य के किरणें छिटकते ही सारा वातावरण रक्तिम प्रतीत होने लगता है। सूर्य की किरणें छिटकते ही, जैसे ही सूर्य की किरणें बस छिटकते ही, मतलब जैसे ही सूर्योदय होने वाला होता है उससे पहले वातावरण रक्तिम प्रतीत होता है। रक्तिम मीन्स रक्त कैसा होता है? ग्रीन? नो, लाल कलर का। तो सूर्योदय से पहले आकाश लाल सा दिखाई देता है। चिड़ियों के कलरव, कलरव मीन्स चहचहाना, कलरव मीन्स क्या होता है? चहचहाना। कलरव से वातावरण मधुमय हो जाता है, बहुत ही मधुर हो जाता है। पेड़ के पत्तों पर बिखरे ओकड़ मोती के समान चमकते दिखाई देते हैं। ओस के कण, ओस के कण, ठीक है, ओस के कण मोती के समान चमकते दिखाई पड़ते हैं। उसी प्रकार देशवासियों में देश प्रेम एवं स्वतंत्रता की उत्कट, उत्कट मीन्स तीव्र, उत्कट मीन्स तीव्र, ठीक है, याद रखना, तीव्र भावना, उसी प्रकार देशवासियों में देश देश प्रेम एवं स्वतंत्रता की उत्कट भावना देख कवि अभिभूत हो जाते हैं। जिस तरह से सूर्योदय से पूर्व आकाश में लाली छा जाती है, जिस तरह से सूर्योदय होते ही चिड़ियां कलरव करने लगती हैं, जिस प्रकार सूर्योदय हो आ, के समय पत्तों पर ओस के कण मोती की तरह चमकने लगते हैं, मतलब ये जो कनेक्शन दिखाया है इसको ध्यान से सुनना। तो उसी प्रकार देशवासियों में देश प्रेम की तीव्र स्वतंत्रता की भावना देखकर कवि अभिभूत हो जाते हैं। लगता है जैसे बहुत ही मतलब कृतकृत्य हो गए, बहुत अच्छा लगता है उनको। कवि को ऐसा लगता है जैसे एक नए प्रभात का आगमन हुआ है। प्रभात भी सुबह। कवि ने प्रश्न शैली में अपनी जिज्ञासा प्रकट कर यह दर्शाने का प्रयास किया है कि देशवासी तभी सुंदर लगते हैं जब उनमें देश प्रेम की भावना प्रबल होती है। समझ आया? इससे क्या क्या आप समझ रहे हैं कि देशवासी तभी सुंदर लगते हैं जब उनमें देश प्रेम की भावना प्रबल होती है। अब बताओ, अब बताइए विद्यार्थी कब सुंदर लगते हैं? जब उनमें पढ़ने की भावना प्रबल हो। Very good. टीचर्स कब सुंदर लगते हैं? जब उनमें पढ़ाने की भावना प्रबल हो। Very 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 nice. Mummy कब अच्छी लगती है? मम्मी हमेशा अच्छी लगती है, क्योंकि मम्मी की तुलना तो हम किसी से भी नहीं कर सकते, वो तो सर्वोपरि है। तो यहाँ पर जो भी, जिस भी फील्ड में हम हैं, जो भी हम जिम्मेदारी निभा रहे हैं, वो तभी सुंदर लगेगी जब हम उस कार्य को पूरी लगन और ईमानदारी से करते हैं। विद्यार्थी का काम विद्या अर्जन करना। नई सुबह की खुशी में प्रकृति अपना सौंदर्य बिखेर रही है, तो दूसरी ओर अपनी स्वतंत्रता का आभास पाकर देशवासी उल्लसित हैं। नई नई सुबह, मतलब उनके मन में अब देश प्रेम की भावना तो जागी है, अब उनके मन में ये आशा आ गई है कि यस, अब हम स्वतंत्र होने वाले हैं। अंग्रेजों द्वारा इस तरह से जो कैद बनाकर रखा गया था या हमें कैदी बनाकर रखा गया था, अब उन स्वतंत्रता की जंजीरों, जो गुलामी की जंजीरों में हम जकड़े हुए थे, उनको तोड़कर स्वतंत्रता की भोर आ गई है, स्वतंत्रता की सुबह, स्वतंत्रता की प्रभात आने वाली है, इसलिए उनके मन बहुत प्रसन्न है। समझ आया? ठीक है। तो एक और बात ध्यान रखो, एक तरफ कवि ने सूर्योदय से प्रकृति में होने वाले परिवर्तनों का वर्णन किया है, वहां की सुंदरता का वर्णन किया है, चिड़ियों के चहकने का वर्णन किया है, पक्षियों के कलरव का वर्णन किया है, ओस की बूंदों का मोतियों से तुलना करते हुए बताया है, आकाश पूरी तरह से रक्तिम लाल हो जाता है, सुंदर दिखाई देता है। तो इसके माध्यम से कवि स्वतंत्रता अर्थात भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों की जो देश प्रेम की भावना है, उत्कट भावना, उसकी ओर इशारा करना चाहते हैं। समझ आया? हम्म।
पढ़ते हैं दूसरा काव्यांश। पेड़ क्यों हैं हरे भरे इतने, किस लिए फूल हैं बहुत फूले। अब देखो फूल फूले, फूल तो है ही, वो भी फूले हैं। इस तरह किस लिए खिली कलियां, भोर है किस उमंग में भूले, भौर भौर, ठीक है। क्यों हवा है संभल संभल कर चलती, किस लिए है जहां तहां थमती। सब जगह एक एक कोने में क्यों महक है पसारती फिरती। अब पुनः कवि क्या कहना चाहते हैं, कवि ने प्रश्न शैली में ये कविता की रचना की है कि क्यों भोर आज इतनी भाने लगी, ठीक है। तो ये जब भी प्रश्नात्मक शैली में कुछ पूछा जाता है तो उसका अर्थ क्या है कि मन में जिज्ञासा है। अब यहाँ पूछते हैं कि पेड़ क्यों हैं हरे भरे इतने, किस लिए फूल हैं बहुत फूले। आज सारे के सारे पेड़ इतने सुंदर हरे भरे नजर क्यों आ रहे हैं, क्यों फूल भी फूले हुए नजर आ रहे हैं। फूल फूले मतलब फूल तो होते ही सुंदर, आज वो भी खुशी से फूले नजर आ रहे हैं, आखिर ऐसी क्या बात है। इस तरह किस लिए खिली कलियां, आज कलियां भी बड़े अच्छे से खिल रही हैं, आखिर क्या बात है। हाँ, भौर किस उमंग में भूले भौरे, गुन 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 गुंजन करता भौरा तू कौन संदेशा लाया, ठीक है। भंवरे ने खिलाया फूल, फूल को ले गया राजकुमार, वो भी सुना होगा आपने, नहीं सुना होगा तो आ, मतलब भौरा तो जानते हो आप, है ना, तितली भौरे जो फूलों पर मंडराते रहते हैं। क्यों हवा है संभल संभल कर चलती, किस लिए है जहां तहां थमती, सब जगह एक एक कोने में क्यों महक पसारती फिरती। पुनः प्रश्नात्मक शैली में कवि ने यही कहा है कि आखिर ऐसा आज क्या है। यस, कविता के माध्यम से, प्रश्नात्मक शैली में लिखने के माध्यम से कवि यही कहना चाहते हैं कि बस अब जो भी अंग्रेजों ने हमारे देश पर या हमारे भारतीयों पर जो अत्याचार किए थे उनका समापन या उनका अंतिम समय आ चुका है। अब प्रत्येक भारतवासी के मन में स्वतंत्रता की लहर दौड़ उठी है। अब वो अंग्रेजों को नाकों चने चबवाने वाले हैं और अंग्रेजों को यहां से खदेड़ कर भगाने वाले हैं। अब सबकी आंखों में चमक है, आजादी की चमक, स्वतंत्रता की चमक, मातृभूमि को आजाद कराने की चमक, ठीक है, यही बताया है। पढ़ते हैं। कवि ने प्रश्नात्मक शैली में जानना चाहा है कि आज पेड़ इतने हरे भरे क्यों हैं, फूल इतने क्यों खिल उठे हैं, कलियां किस लिए खिली हैं और भौरे किस मस्ती आनंद में बेसुध हो गए हैं, आखिर क्या बात है। हवा संभल संभल कर क्यों चलती है तथा जहां तहां ठहर क्यों जाती है।
इन फूलों की सुगंध को हवा क्यों बिखेर रही है? सब कुछ उन्होंने कि इतना मधुर सा, आखिर ये क्या है? ये स्वतंत्रता का आगाज है। यस, स्वतंत्रता हमें प्राप्त होने वाली है। हर भारतवासी, हर स्वतंत्रता सेनानी जिसने अपने आप को मातृभूमि पर कुर्बान कर दिया, उसकी कुर्बानी की हमें आ, मतलब वो मिलने वाली है, प्रतिफल हमें मिलने वाला है। ठीक है, इन फूलों की सुगंध को हवा क्यों बिखेर रही है? कवि के कहने का तात्पर्य है कि इस मादक परिस्थिति में प्रकृति अपना सारा सौंदर्य इस प्रकार बिखेर रही है कि जगत का कण कण आत्मविभोर हो गया है। इतनी सुंदर, इतना प्यारा, इतना रमणीय ये आ, लग रहा है दृश्य कि मानो हर तरफ खुशहाली ही खुशहाली है। आइए, आ, ये कविता है, इसमें कवि ने प्रकृति के व्यापक, व्यापक मतलब समझते हो, आ, मतलब बहुत ब्रॉड, ठीक है, मनोहारी दृश्य का वर्णन करते हुए देश प्रेम तथा स्वतंत्रता की उत्कट भावना को व्यक्त किया है। कवि कहते हैं कि जिस प्रकार वसंत के आगमन होते ही प्रकृति अपने सारे सौंदर्य से परिपूर्ण हो जाती है, उसी प्रकार देश प्रेम तथा स्वतंत्रता की भावना से उत्फुल्ल सारे देशवासी इतने बेसुध हो गए हैं कि उन्हें मरने का भी भय नहीं है। मारते हो मारो, कितने कोड़े बरसाओगे बरसाओ, लेकिन अब अब हम अपनी मातृभूमि को आजाद कराकर ही रहेंगे। वे स्वतंत्रता की सुगंध को सर्वत्र बिखेरते फिरते हैं ताकि सारा देश इस आनंद की प्राप्ति के लिए व्याकुल हो उठे। स्वतंत्रता के डंके बजाते हैं क्रांतिकारी, अपने जोश उमंग के साथ संपूर्ण देश में ऐलान कर देते हैं कि बस अब हम नहीं सहेंगे, बहुत सह लिया है ना। आपने सुभाष चंद्र बोस जी का सुना होगा नारा कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। एक एक करके इतना दल समूह तैयार किया और आपको पता है कि इस संघर्ष का, इस समर्पण का कितना अच्छा प्रतिफल हमें मिला और 15 अगस्त सन 1947 को हमारा देश स्वतंत्र हुआ। वे स्वतंत्रता की सुगंध को सर्वत्र बिखेर फिरते हैं ताकि सबके मन में स्वतंत्रता की भावना हो। कवि यह कहना चाहते हैं कि जिस प्रकार वसंत के समय पेड़ पौधे हरे भरे तथा फल फूलों से लद जाते हैं, उसी प्रकार भौरे पराग रस का पान कर वे बेसुध हो जाते हैं। हवा मंद मंद बहती है तथा फूलों की सुगंध बिखेरती है। उसी प्रकार स्वतंत्रता के इस मधुर वातावरण में सारे देशवासी प्रसन्नचित हैं तथा देश प्रेम की भावना को उद्दीप्त करते हैं। वसंत ऋतु समझते हो आप, वसंत पंचमी मनाई जाती है, माँ सरस्वती की पूजा अर्चना की जाती है, है ना। अट नहीं रही है, एक एनसीईआरटी में एक कविता है वसंत ऋतु का वर्णन करते हुए, मैं सुनाती हूँ। अट नहीं रही है आभा फागुन की तन सट नहीं रही है। फागुन के महीने में ही वसंत ऋतु आती है, ठीक है। फागुन का महीना समझते हो, जब होली का त्योहार मनाया जाता है फागुन की पूर्णिमा को।
आभा फागुन की तन सट नहीं रही है, कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, आंख हटाता हूं तो हट नहीं रही है। कवि निराला जी की ये पंक्तियां हैं जिसमें फागुन की सुंदरता का वर्णन किया है। तो जिस तरह से वसंत ऋतु में प्रकृति अपने सौंदर्य के चरम उत्कर्ष पर होती है, उसी तरह से क्रांतिकारी अब आजादी प्राप्त करके ही रहेंगे और बस आजादी प्राप्त होने ही वाली है, अपने अपनी आजादी की उत्कट भावना को प्रस्तुत करते हैं। पढ़ते हैं अगला काव्यांश। लाल नौले सफेद पत्तों में भर गए फूल बेली बहली क्यों, झील तालाब और नदियों में बिछ गई चादरें सुनहली क्यों, किस लिए ठाट बाट है ऐसा जी जिसे देखकर नहीं भरता, किस लिए एक एक थल सजकर स्वर्ग की है बराबरी करता। आखिर क्या है इसका राज, आखिर क्या है इसके पीछे रहस्य? प्रकृति इतनी सुंदर क्यों लग रही है? क्या सबके चेहरों पर इतनी खुशहाली और इतनी चमक क्यों है? क्या ये वसंत ऋतु का जादू है? जी, जिस प्रकार से प्रकृति में वसंत ऋतु आते ही संपूर्ण वातावरण एकदम उन्माद से भर जाता है, उसी प्रकार स्वतंत्रता की आस में हर एक भारतवासी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई है, हर एक भारतवासी का चेहरा चमक उठा है। ठीक है, यहाँ पर लिखा है झील तालाब नदियों में बिछ गई चादरी सुनहली, है ना, क्यों ठाट बाट ऐसे दिख, ऐसा लग रहा है मानो जी नहीं भरता। अभी मैंने पंक्ति सुनाई थी ना कि कवि कह रहे हैं कि आंख हटाता हूं तो हट नहीं रही है, आभा फागुन की तन सट नहीं रही है। प, आ, पत्तों से लदी डाल, कहीं हरी कहीं लाल, कहीं पड़ी है उर में मंद गंध पुष्पमाल, पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है, आभा फागुन की तन सट नहीं रही है। यही उन्होंने यही बताया कि वसंत ऋतु के आगमन से प्रकृति का सौंदर्य देखते ही बनता है। ऐसा लगता है मानो प्रकृति ने साक्षात मां लक्ष्मी का रूप धारण कर लिया हो, और मां लक्ष्मी सुंदरता की मूर्त है ना। तो यही बताया है कि आजादी की लहर से भारतवासियों में कितनी उत्कट भावना है। कवि जानना चाहते हैं कि ये लाल, नीले, सफेद पत्ते फूलों से भर गए, लताएं बहलने लगी तथा नदियों, झीलों एवं तालाबों के जल सोने की चादरों जैसे क्यों दिखाई देने लगे। तात्पर्य यह है कि प्रातः काल में पेड़ पौधे फूलों से लद गए हैं, वसंत ऋतु का जो माहौल है, तथा सूरज की पहली किरणों के पड़ने से नदी, तालाब तथा झीलों के जल सुनहरे प्रतीत होते हैं। एकदम बहुत सुंदर लगता है। सुनहरे क्यों? क्योंकि प्रातः काल जब सूर्य की किरणें होती हैं वो कैसी होती है? लाल लाल पीली पीली, जिसके कारण वहां का पानी जो है वो भी सुनहरा प्रतीत होता है।
जिससे राशि, जल राशि का दृश्य अति मनोरंजक हो जाता है। कवि यह भी जानना चाहते हैं कि इस प्रकार की सजावट किसके लिए की जाती है, जिसे देखकर ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग बस यही हो। ऐसा लग रहा है मानो स्वर्ग यही है। आ, एक पंक्ति फिर मुझे याद आ गई, सुनाऊं? हम्म। ला सके हम स्वर्ग भी अपनी धरा पे उतार कर, शारदे माँ। बहुत सुंदर एक माँ सरस्वती की आ, कविता है, आ, मतलब आ, स्तुति है। शारदे माँ श्वेत वसना वंदना स्वीकार कर, हो रहे पथ भ्रांत सारे विश्व का उद्धार कर, शारदे माँ। दे हमें वरदान हम नित प्रेम पथ पर ही चले, दे हमें वरदान हम नित प्रेम पथ पर ही चले। यही है कि ला सके हम स्वर्ग भी अपनी धरा पे उतार कर। माँ सरस्वती विद्या की देवी, कहते हैं ना कि हर एक शब्द को पहले तोलो फिर बोलो, क्या पता कब हमारे कंठ में माँ सरस्वती विराजित हो। इसलिए हमेशा मधुर ही बोलो ना, अच्छा अच्छा बोलो। जब हम अच्छा अच्छा बोलते हैं तो अच्छा अच्छा होता है, जैसी हमारी विचारधारा होती है वैसा हमारे साथ होता है, और ये रियलिटी है, इसको ध्यान रखिएगा, क्योंकि हवा में बातें नहीं करती हूँ, अनुभव के आधार पर आपको समझाती हूँ, इतना समझिएगा ध्यान से। अतः कवि के कहने का भाव यह है कि सूर्योदय के स्वागत में प्रकृति अपना सारा सौंदर्य प्रस्तुत कर रही है। पुनः हम लिख सकते हैं प्रस्तुत पंक्तियां अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी द्वारा लिखित कविता पलक पावड़े से ली गई हैं। इसमें कवि ने सूर्योदय का मनोहारी वर्णन किया है। कवि का कहना है कि सुबह होते ही प्रकृति में अद्भुत परिवर्तन हो जाते हैं। लाल, नीले, सफेद पत्ते फूलों से लद जाते हैं। सूर्य की लाल लाल किरणों से नदी, झील तथा तालाब के जल सोने की चादर जैसे प्रतीत होते हैं। प्रकृति की ऐसी सुंदरता देखते रहने की इच्छा बनी रहती है। प्रकृति की यह सजावट स्वर्ग जैसी प्रतीत होती है, लेकिन कवि की जिज्ञासा बनी रहती है कि प्रकृति में यह परिवर्तन क्यों होता है। कवि के कहने का यही तात्पर्य है।
कि जिस प्रकार प्रकृति सूर्योदय की अगवानी में, अगवानी पता है ना, पलक पावड़े, अगवानी मतलब जिस प्रकार प्रकृति सूर्योदय की अगवानी में, मतलब अगवानी करना मीन्स उनका स्वागत करना, ठीक है। अगवानी में अपनी सारी सुषमा, सारी सुंदरता बिखेर देती है, उसी प्रकार स्वतंत्रता की पहली किरण को पाने के लिए देशवासी अपना तन, मन, धन सब कुछ समर्पित कर स्वतंत्रता देवी के दर्शन के लिए लालायत हैं। इसलिए नाम है कविता का पलक पावड़े। हृदय से। फिर मुझे एक पंक्ति याद आ गई, सुना दूं? <laughs> नैनों से स्वागत, वाणी से स्वागत, लाए संकल्पों के हार, कि आप आए हमारे द्वार। जब भी हम स्वागत करते हैं तो बहुत मतलब अपने पलकों को बिछा देते हैं, हृदय से आग स्वागत करते हैं। तो इसी प्रकार सूर्योदय का स्वागत प्रकृति हृदय से करती है, उसी तरह से सब कुछ समर्पित कर कर देशवासी मां स्वतंत्रता देवी के दर्शन करने के लिए लालायत हैं। समझ में आ गया? पढ़ते हैं अगला काव्यांश। किस लिए है चहल पहल ऐसी, किस लिए धूमधाम दिखलाई, कौन सी चाह आज दिन किसकी आरती है उतारने आई। देखते रह थक गई आंखें, थक गई आंखें, क्या हुआ क्यों तुम्हें ना पाते हैं। आ अगर आज आ रहा है तू, हम पलक पावड़े बिछाते हैं। बहुत सही। कवि कहते हैं, जिज्ञासा भरे शब्दों में कहते हैं कि इतनी हलचल क्यों है अथवा इतनी खुशी किस लिए प्रकट की गई है, किस इच्छा की पूर्ति के लिए आज दिन का यशोगान होने वाला है, आखिर क्या हुआ है जो इतना अच्छा वातावरण है। उद्देश्य की सफलता की प्राप्ति की प्रतीक्षा करते करते आंखें मानो पथरा गई हैं। आंखें पथरा जाना मुहावरा है, मतलब किसी की राह देखते देखते आंखें थक जाना। किस कारण यह सफलता हमें नहीं मिल रही है? अपना हार्दिक उद्गार प्रकट करते हुए कवि कहते हैं कि आज वह सफलता मिल रही है तो हम तुम्हारे स्वागत में सफलता रूपी मार्ग को सजाकर जिज्ञासा भरी दृष्टि से प्रतीक्षारत हैं। समझ आया? कवि का कहना है कि इस नव विहान के अवसर पर लोगों में एक नया जोश आ गया है, एक नया सवेरा आ गया है, एक नई सुबह की जो सदियों से प्रतीक्षा थी। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों ने हमारे देश पर कितना राज किया, लगभग 200 वर्षों तक, सदियां बीत गई थी। अंग्रेजों के अत्याचार सहते सहते भारतीयों ने अपनी कई पीढ़ियों को खो दिया, कई माओं की गोदें सूनी हो गईं। अब वो दिन आ गया अब वो दिन बस आने ही वाला है जिस दिन हम अपनी माँ भूमि को, मातृभूमि को जंजीरों की बेड़ियों से आजाद कराने वाले हैं। तो कवि का कहना है कि इस नव विहान के अवसर पर लोगों में एक नया जोश आ गया है। विहान मीन सवेरा। वे स्वतंत्रता देवी की आरती उतारने के लिए उतावले हैं। उतावले मतलब एक्साइटेड, क्योंकि इस स्वतंत्रता प्राप्ति की आशा में लोगों की आंखें पथरा गई हैं। कवि अपना हार्दिक प्रसन्नता प्रकट करते हुए कहते हैं कि यदि आज हमें स्वतंत्रता प्राप्त होने जा रही है तो हम स्वतंत्रता देवी के स्वागत में पलक पावड़े बिछा देते हैं, हृदय से स्वागत करते हैं। कवि कहने का तात्पर्य है कि हम देशवासी अपनी स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए इतने उत्कंठित हैं कि हम अपना सर्वस्व स्वतंत्रता की खातिर अर्पित करने को तत्पर हैं, क्योंकि इसी स्वतंत्रता के माध्यम से हमें पराधीनता के कलंक से मुक्ति संभव है। जो हम पराधीन मतलब गुलामी, परतंत्रता, पराधीन, ये सब गुलामी के पर्यायवाची हैं जो हमने सदियों से सही है। अब हम उस परतंत्रता से मुक्त होने वाले हैं। अब हम अपनी भारत भूमि को आजाद कराने वाले हैं। तो इतनी इच्छा और इतनी जिज्ञासा कवि ने प्रकट की है। आशा है आपको पलक पावड़े समझ में आई होगी। उसी प्रकार मैं भी आपका पलकें बिछाकर हमेशा स्वागत करती हूँ। जी हाँ, दिल से स्वागत करती हूँ और आशा करती हूँ कि आपने सब सुना होगा, अपने आप का ख्याल रख रहे होंगे। रखते हैं ना? यस, वेरी नाइस। बने रहिए हमारे साथ मैग्नेट ब्रेन्स पर। मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में आपको 100% एजुकेशन फ्री प्रोवाइड करता है। Dear students, school education 100% free. English medium की यदि मैं बात करूं तो कक्षा किंडरगार्टन से लेकर बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन फ्री। वहीं हिंदी मीडियम की बात करूं तो क्लास सेवेंथ से लेकर बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन फ्री। और ना केवल स्कूल एजुकेशन फ्री बल्कि सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप देख सकते हैं मैग्नेट ब्रेन्स पर एब्सोल्युटली फ्री, वो भी हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, जैसे एनटीएससी, ठीक है, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, bank, insurance, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस। और अपडेट रहने के लिए आप हमारे सोशल अकाउंट पर भी जा सकते हैं, जैसे फेसबुक, इंस्टा और ट्विटर पर जाइए और अपने आप को अपडेटेड रखिए। बने रहिए हमारे साथ मैग्नेट ब्रेन्स पर। मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, बाय।